Hello friends and welcome back to Motor Redefined मैं हूँ आपका host और दोस्त अरिंदम घोश और आज मेरे साथ है Bajaj Pulser 180 जी हाँ friends 180F नहीं जो कि इसका पहले वाला version था ये 180 naked version है जिसका मैं आज आप लोग को एक detail में review देने की कोशिश करूँगा क्या सारी इसमें changes हुई है वो भी मैं आप लोग को बताने की पूरी तरीके से कोशिश करूँगा और आगे बढ़ने से पहले a very special thanks to MS Bajaj Nuhiati for providing me this bike and helping me out in this review process अगर आप वेज में गॉल में रहते हैं और Nuhiati में कोई भी Bajaj की भाई खरीदना चाहते हैं तो बिल्कुल MS Bajaj Nuhiati को contact कर सकते हैं सारी contact details अभी आपको आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी आप चाहें तो description box भी check कर सकते हैं और फिर इसके साथ चली बात करते हैं इसके top speed और price कितनी हो सकते हैं top speed की जहां तक बात है आप एक मान कर चाह सकते हैं अराउंड 110 से 120 किलोमेटर पर आर की top speed अचीव आप इसमें कर सकते हैं यह उपर नीच होड़ सकता है आप भी जानता है राइडिंग कंडिशन पर डिपेंड करती है तो चलीए friends without wasting further time let's start the review तो चलीए friends walk around start करते हैं सबसे पहले में आप लोगों को बता दूं कि आज आप यह जो variant देख रहे हैं यह red और black में available है लेकिन इसकी तीन और variant आती है जो की है white में, blue में and red में ठीक है और उसे के साथ साथ चलीए अब बात करते हैं कि 180F में और इसमें visible changes क्या क्या है सबसे पहले आपको जो change समझ में आएगा वो है इसके fairing में देखिए पहले 180F आए करती थी मतलब fairing which was similar to 220F लेकिन अभी इसमें fairing हटा के अभी देखिए इसमें वो पुराना वाले look provide किया गया मेरे ख्याल से 180F की जो cost है उसको घटा के और उसका जो overall जो एक performance उसको बढ़ाने के लिए मेरे ख्याल से company ने fairing हटा दी है ठीक है changes में आपको सबसे पहला जो visible change बता है वो इसके fairing में और उसके बाद अगर मैं आप लोग को बताऊं तो आती है change इसके meter console में meter console में क्या के changes हुई है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा review के दौरान और उसके बाद अगर उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं कि change क्या हुई है तो change हुई है इसके color graphics में देखिए यह जो graphics है इसमें change किया गया है पीछे आपको यहाँ पर 180 का एक batch दिख जाता है उसके साथ साथ देखिए जो pulsar लिखी हुई है यह अभी भी 3D में ही आ रही है इसमें अभी तक कोई change नहीं किया गया है जो कि देखने में काफी जादा खूबसूरत है और उसके साथ साथ अगर मैं आप लोग इसका front वाला view दिखाऊं तो यह देखिए पुराना जो एक legendary जो view है पुलसर का वो अभी भी maintain किया हुआ है लेकिन मुझे इसमें एक शिकायत है बजाज से कि अभी भी इसमें जो head lamp है वो अभी भी halogen किया रही है segment में अगर आप दूसरी गाड़िया देखता है जैसे कि मान लीजिये hornet तो उसमें यह LED आ चुकी है turn signals उसमें LED आ चुकी है लेकिन अभी भी इसमें जो setup है यह halogen की ही दी गई है यहाँ पर आपको एक pilot lamp on both the sides मिल जाता है उसके साथ साथ यहाँ पर एक बजाज का logo भी maintain किया हुआ है लब look wise गाड़ी काफी खूबसुरा था लेकिन मेरे खाल से अगर यह halogen के बज़े अगर LED डाल दी जाती गाड़ी में तो गाड़ी की जो overall specification है या फिर आप हो सकते हैं कि उपयोगीत या फिर आप हो सकते हैं application तो वो और बेटर हो जाती और उसके साथ साथ अब specifications के बारे में बात कर लेते हैं अब गाड़ी की new है तो मैंने आपको बता दिया कि changes क्या क्या है पुराने गाड़ी के साथ इस new गाड़ी के version में और अब task के बारे में बात करते हैं फ्रंट टायर के अगर मैं बात करूँ तो tubeless टायर आपको euro brick पी तरब से provide कराई जा रही है और उसके साथ साथ अगर मैं section की बात करूँ तो 90 by 90 section के टायर आपको यहाँ पर provide कराई जाती है और जहां तक बात है alloy wheel का तो यह 70 निची स्कालाई wheel आपको मिल जाता है यह जो आ और यहाँ पर अगर मैं मटगार की बात करूँ तो देखिए एक फेक carbon fiber का finish दिया गया जो देखने में काफी खुबसूरत लग रही है और safety के अगर मैं बात करूँ तो company अभी भी single channel ABS से provide कराती है जो कि मेरे कहाल से अगर dual channel ABS हो जाता तो और बहतर हो सकता था लब चली अब जो दिया गया है उसके बार मैं आपको बता देता हूँ single channel ABS से सामने में आपको यह ABS करिंग दिख रहा है और अगर मैं यह disc की बात करूँ तो वो 20 mm की है यहाँ पर आपको यह कैलीपर दिख जाता है और उसके साथ साथ अगर मैं उपर यहाँ पर दिखा हूँ आपको suspension जाता है with anti-friction bush और उसके साथ साथ अगर मैं यहाँ पर engine की बात करूँ तो आपको Pulsar 180 में जो engine मिलता है बजाच Pulsar 180 में जो आपको engine मिलता है वह 170 8.6 CC 4-stroke SOHC Twin Valve Air Cool DTSI FI engine जाफ इसमें दिखिए आपको air cool engine मिलता है मेरे काल से at least अगर liquid cool मिल जाता तो इसकी specifications और बहतर हो सकती थी overall performance और बहतर हो सकता था और उसके साथ साथ अदा power और torque की बारे में बात कर लेता है power जो यह गाड़ी generate कर सकती है maximum वो है 17.2 PS at 8500 RPM और वहीं torque के अगर ब कोई कमी महसूस नहीं होगी खीक है और उसके साथ साथ अगर मैं आप लोग को इसका जो exhaust दिखाँ तो तो हवाँ देखिए engine से जो exhaust का जो पूरा connection है पूरा black out कर दिया गया है engine का जो color ने पार पूरा black out कर दिया गया है उसके साथ साथ यहाप जो exhaust देख रहे हैं यह exhaust का color पूरी तरीके से एक matte black में दिया गया है आप यह जो exhaust guard देख रहा है वो भी matte black में ही दिया गया है और उसके साथ-साथ आप यहाँ पर यह पिलियन पूशन में आप देखिए काफी जाला खूब सुरत लग रहा है एक कारवन फाइबर काफी खूब सुरत है रियर सस्पेंशन के अगर में यहाँ पर बात करूं तो आपको यहाँ पर एंडूरेंस के तरह से प्रोवाइड कराए जा रही है मतलब ऑन बोद इस तो देखने में जितनी खूब सुरत है मतलब इंडूरेंस के तरह से प्रोवाइड कराए जा रही है तो बेस्ट इन क्लास है मेरे कासे काम भी उतनी बहतर करेगी और उसे के साथ-साथ एकदम अगर मैं आपको इसका रियर व्यू दिखाऊं रियर व्यू में आप यहाँ पर देख बहुत जारा खुबसूरा था मतलब राइट और लेफ्ट में बहुत जारा चेंज़ेज नहीं है और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह जो पीछे के आप टायर देख पा रहे हैं 120 by 80 सेक्शन के टायर दी गए टूबलेस टायर है और उसके साथ-साथ अगर आप यह जो अलावी वील देख पा रहे हैं यह भी 17 इंचिस की दी गई है देखिए यह जो रेट कलर का स्टिकरिंग है इसकी जो खूब सुर्ति और निखार रही है जैसे सामने प्रोवाइड कराए गया थी पीछे की जो टायर है उसमें भी प्रोवाइड कराए जा रही है और जह गई है और अब मैं आप लोगों को इसका जो एक्सास्ट नोट है वह एक बार सुनाना चाहूंगा फ्रेंट्स जो एक्सास्ट नोट है वह काफी ज्यादा रिफाइंड है मतलब जब आप इस गाड़ी को सुनेंगे ना exactly जब आप सुनेंगे मतलब अगर आप सा मतलब रियल में अगर आप इसको सुनेंगे तो आपको बहुत बढ़िया आपको यह फील होगा मतलब एक बेस किये है यह चेंड सिस्टम है यह उपन है मतलब आपको 300-400 किलोमेटर की रेंज पर आपको अपना जो चेन है उसको प्रीन और ल्यूप करना होगा जहां तक बात है स्टैंड की तो सिंगल डबल स्टैंड डोनों इसमें प्रोवाइड करा जा रही है मतलब सिंगल स्टैंड चीजिस में प्रोवाइड करा ही जा रही है और उसके साथ-साथ अगर मैं सीट और टैंक की बात करूँ तो पहले सीट की बात करते हैं सीट का जो कंपाउंड है इस वान मीडियम साइड मतलब इस कमफर्टेबल फर बोथ पिलियन और राइडर मतलब 180cc सेगमेंट की है मतलब अगर आपकी हाइड 56 तक की है तो अब बिल्कुल सही तरह किसे इस गाड़ी को राइड कर पाएंगे आपको कोई तकलीफ इसमें नहीं होनी चाहिए और इसके साथ-साथ आप यहां पर देख रहे हैं कार्बन फाइवर का जो फेक फिनिश इसमें प्रोवाइड कर करते हैं तो और उसका साथ-साथ चरिए अब इसका जो मीटर कंसोल है वह भी मैंको एक बार दिखाना चाहूंगा देखिए इसमें एक प्रोब्लम यह है कि जब तक मैं गाड़ी पुरी तरह के सान नहीं करता हूं देखिए यह आफ हो जाती है तो लब दो अनलोग और इंडिकेशन मिल रहा है तरह अबको साइड सेंड़ May府 यह वह आपको बता रहा है यहाँ पर आपको टैको मिल जाता है तेको मीटर यहाँ पर आपको स्पीडो मेंटर मिल जाता है और उसका साथ-साथ आप जिखिए आभरेज फ्यूल कंजम्शन कितना है आप कितना आगे तो यही पार अगर आप यहां पर अिया थैंडिकेटर करता है तो यहां पर इंधिकेटर का यूज़ करता हैं तो यहां पर इंडिकेटर ओसके साथ गाड़ी न्यूटरल पर है तो यहाँ पर इंडिकेट होती है उसे के साथ आगा आप पास्लाइट के इस्तिमाल करते हैं तो यह यहाँ यूज होता है देखिए और उसे के साथ-साथ यहाँ पर एक ABS के बेंडिकेटर दिया गया है देखिए इसमें खासी है कि आपको यहाँ पर यह ओडो दिख जाता है उसी के साथ साथ आपको यहां पर on the go कितना average दे रही है आपको भो भी दिख जाता है और यहां पर दो ट्रिब भी दिया गया है जो कि आपको बहुत ज्यादा help करती है इससे information को gather करने में और उसी के साथ साथ friends अगर मैं यहां पर handlebar की बात करूं काफी जादा लाउड है मतलब pulsar का जो horn है पहले सी बहुत जादा लाउड था अभी भी इसमें बरकर आ रहा है उसे के साथ साथ right handlebar पर अगर मैं आ जाओ तो यहां पर देखिए normal सी है मतलब यह engine kill switch है और नीचे अगर आप engine on करना चा रहे है तो engine on का एक बटन दिया गया और जहां तक fit and finish की बात है आप देख सकते हैं मतलब बहुत जादा खूबसरात है इसमें कोई exposed edges आपको नहीं दिखता है ठीक है मतलब आसा नहीं है कि आपको देख कैसा लग रहा है नहीं इसमें कुछ exposed है बिलकुल आसा नहीं है मतलब बहुत जादा finish इसमें अच्छा तर करेंगे तो मिरा बिलकुल से में इसमें कोई changes नहीं की गई है और चलिए देखते हैं कि आपको क्या ये भाई खरीदनी चाहिए फ्रेंट आप लोगों पसंद आयोगा आपको पता है पसंद आया तो क्या करने है छोड़ा साथ लाइक कर दिजिगा ताकि मेरा motivation और बाड़ कर लिजेगा तो चलिए अब जानते हैं कि क्या आपको बजाज पल सा 180 खरीदनी चाहिए और इसके पहले फ्रेंट आपके दिमाग में कुश्चिन आ रहा हुगा कि ये बाइक चेंज कैसे हो गई चेंज नहीं हुग है जब दो महीने के पहले करीब दो महीने पहले जब लॉंच किया था दो यह 180 वाला वेरेंट नहीं है 150 वाला वेरेंट लेकिन फिर बी इसी कलर वेरेंट के साथ लॉंच किया गया था तो चलिए आप जानता है कि आपको बजाज 180 खरीदनी चाहिए निससे पहले आप जान लीजे कि इसका दो अबनता है वह आप टी वे पूरे लेडी मिल जाते हैं लेकिन उसका प्राइस भी से थोड़ा ज्यादा है तो देखिए अगर आपको प्राइस माहिए नहीं रखती है अगर आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन बहुत ज्यादा बहतर चाहिए तो बिल्कुल होनेट टू पॉन्टों के साथ जा सकता ह आपको फिल नहीं होगी आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज एक लाइक कर देजिएगा चली मिलते एक नए वीडियो में टॉपिक के साथ अब तक लिए राइट से फैंड जाहिंद